आप देख रहे हैं जैभारत टीवी आज राउज एवेन्यू कोट ने उन्हें बरी कर दिया है आपको बता दे कि राजदानी दिल्ली में 5 अगस्त 2012 को 23 साल की गितिका शर्मा ने सुसाइट कर लिया था गितिका ने फांसी के फंदे पर जूल कर अपनी जान दे दी गितिका कांडा की एवेशन कंपनी MDLR एलाइन्स में काम करती थी और बाद में उन्हें कांडा के गुरुगराम स्थित कॉर्पोरेट आफिस का निदेशक बना दिया गया बता दे कि एरलाइन्स अब बंद हो चुकी है गितिका ने आधमत्या करने से पहले सुसाइड नोट लिखा था दो पन्नों के सुसाइड नोट में गितिका ने पूर मंत्री गोपाल कांडा और अरोना चडड़ा पर गंभीर आरोप लगाये थे और मौत के लिए इन दोनों को जिम्मेदा ठहराया था सुसाइड नोट में गितिका ने कांडा पर यौन शोशन और उत्पिर्णन के आरोप भी लगाये थे कोट का व्रिस्तित ओडर आना बाकी है लेकिन बताया जा रहा है कि इन दोनों पर लगे आरोपों को अभियोजन पक्ष साबित नहीं कर पाया ब्यूरो रिपोर्ट जैभारत टीवी